खुद के इस तरवर प्राइवेट फाइनेंस कमपनी से लोन लेकर व्यापैर करने वाली महिलाओं को अब परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है अरजुनलाल सेटी नगर की रहने वाली महिलाओं ने मांगी मौलत माफ नहीं 6 महिने की मौलत चाहिए जिला कलेक्टर को ग्यापन के जरी अपनी परेशानियों से अउगत कराया महिलाओं ने बताया कि उन्होंने अपने कारिये के लिए बैंक से लोन लिये थे लेकिन अब उनकी आलत इस तरह की है कि वे लोन नहीं चुका सकती इसके लिए वे 6 महिने की मौलत दिलाएं जिस से उन्हें राहत प्रदान हो सके वहीं उन्होंने जिला कलेक्टर से मांग करी है कि उनकी मांगों पर जल से जल ध्यान दिया जाए उनको राहत प्रदान की जाए की typical गोलत चुकाने के लिए पैसे नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि हम हमारी घर का खघ्चा चलाएं यह लोन के किस्ते वरे अंनुस बरह तो हम इस लिए हम यहाँ पर इसलिए उन्हार को थोड़े सी मौलत दी जाए कि जिससे हम किस्ते चुकाने के लिए सक्षम हो जाए थोड़ा पैसा इखटा हो तो हम अपनी तरफ से फिर किस्ते चुकाएं और अभी हमारी जो सार वगेरा है यह आते हैं आए दिन हमार को रोज परेशान कर रहे हैं फोन कर रहे हैं और आए के घर पर दमकिया दे रहे हैं बोले चेक ल हम दबने के दमकिया दे रहे हैं तो आएगाने की धमकिया दें है शेक्ति खति हैं ओर माय फाइन से शीरीनात् फाइन से श्रीजीवा ने तो हमने तोड़ा जाज जैसे हमारे को 25-25 जार के लोन मिलते हैं 20-20 के मिलते हैं तो हमने तीन-चार कंपनियों से लोन ले रखें मेरा नाम रीना सर हमने छोटे-छोटे बिसनेस चलाने के लिए हमारे लोन लिये थे जैसे कि घर का नाश्ता कोई महिला है जिनके आगमी टेंपो चलाते हैं गाड़िया चलाते हैं जो घर का जीवन यापन नहीं कर सकते तो महिला है लोन लेकर जैसे सलाई मशीन लेकर या टिफिन सेंटर के लिए इससा चलाकर अपना लोन लेते थी लोन लेकर किस्ते हम टाइम टू टाइम चुका रहे थे आज तक हमारी कोई भी किस्ते से बाउंस नहीं हुई है लेकिन लोकडाउन होने की वज़े से सारे काम अब कुछ भी नहीं चल रहे हैं ना टिफिन सेंटर से कोई खाना मंगा रहा है ना गाडी मोटर चल रही है यहां परशानी यह है कि हम लोग घरी नहीं चला पा रहे हमारे संस्ताओं द्वारा हम लोग राशन लेकर बंडारों से खाना लेकर जैसे अपने बच्चों का जी अपिल कर सकते हैं कि संस्ताओं के फाइनस कंपनियों का महारी हैं कि उन्ना वक्त पें पैसा दिया था जी किस तरीके बढ़का करें रहे हैं बहुत कटनाईों से गुजारा हो रहा हम लोग भंडारों से खाना लेकर या राशन वगारा लेकर जैसे तैसे गर गिरस्ती चला आपका नाम बताइए शबनम